शुभ दिवस बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। बच्चों, आज मैं आप सभी को हिंदी व्याकरण पढ़ाऊंगी, जिसमें मैं आप सभी को प्रत्यय के बारे में बताऊंगी। आगे के वीडियो में मैं आप सभी को उपसर्ग के बारे में बताई थी, आज प्रत्यय के बारे में बताऊंगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आप सभी इसे ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा और समझिएगा। प्रत्यय किसे कहते हैं? जो शब्दांश शब्दों के अंत में लगकर उनके अर्थ में परिवर्तन कर दे, वे प्रत्यय कहलाते हैं। बच्चों, शब्द के वे अंश जो किसी भी शब्द के अंत में जुड़कर उसे बदल दे, उसका अर्थ बदल दे, उसे ही हम लोग प्रत्यय कहते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, खिल। खिल एक शब्द है जिसमें हम लोग प्रत्यय आरी जोड़कर उसे खिलाड़ी बना दिए। उसके बाद है सब्जी। सब्जी में प्रत्यय वाला जोड़कर क्या बना? सब्जी वाला। और झगड़ शब्द में आलू प्रत्यय जोड़कर क्या बना? झगड़ालू। तो बच्चों, शब्द के वे अंश जो किसी भी शब्द के अंत में जुड़कर एक नया शब्द का निर्माण करे, उसे हम लोग प्रत्यय कहते हैं। प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं। प्रत्यय के दो भेद होते हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। तो बच्चों, कृत प्रत्यय किसे कहते हैं? कृत प्रत्यय क्रिया धातु के पीछे लगकर संज्ञा और विशेषण शब्दों की रचना करते हैं तथा इसके मेल से बनने वाले शब्दों को कृदंत शब्द कहा जाता है। बच्चों, कृत प्रत्यय जो होता है वो धातु के अंत में, यानी धातु के पीछे, आप सभी को पता है, मैं आगे में पढ़ा चुकी हूँ कि क्रिया के मूल रूप को धातु कहा जाता है। तो कृत प्रत्यय में क्रिया के मूल रूप के साथ उसके अंत में प्रत्यय जुड़ता है और उसकी रचना करता है, उसको नया रूप देता है तथा उस नए रूप को हम लोग किस नाम से जानते हैं? कृदंत के नाम से जानते हैं। तो बच्चों, कृत प्रत्यय यहाँ नीचे में देखिएगा, पढ़ और पढ़ाई। तो पढ़ शब्द में हम लोग कृत प्रत्यय आई जोड़कर क्या बना दिए? पढ़ाई। और उड़ और उड़ना, यानी उड़ शब्द में आन कृत प्रत्यय लगाकर हम लोग क्या बनाए? उड़ान। दूसरा है तद्धित प्रत्यय। वे प्रत्यय जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि शब्दों के पीछे लगकर नए शब्दों की रचना करते हैं, तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। बच्चों, तद्धित prityay जो होता है वो संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के पीछे यानी अंत में जुड़कर नए शब्दों का निर्माण करते हैं। जैसे लड़का और लड़कपन। लड़का शब्द है और इसमें तद्धित prityay हम लोग जोड़े हैं पन, लड़कपन। ये लड़कपन जो है वह लड़का शब्द और तद्धित prityay पन जोड़कर लड़कपन नया शब्द का निर्माण हुआ। लघु और लघुता। लघु शब्द में हम लोग तद्धित prityay ता जोड़े और एक नए शब्द का निर्माण हुआ लघुता। तो बच्चों, prityay जो होता है वो शब्द के अंत में जुड़कर नए शब्दों का निर्माण करता है। तो बच्चों, आशा करते हैं आप सभी prityay को अच्छी तरह से समझ लिए होंगे। आगे के वीडियो में मैं आप लोगों के लिए कुछ और लेकर आऊँगी। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।